नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। आइए आज हम सभी रक्षाबंधन से जुड़े कुछ एक तथ्यों के बारे में जानते हैं। रक्षाबंधन के पर्व पर इस बार भद्रा तथा चंद्र ग्रहण का साया रहेगा। श्रावण शुक्ल पूर्णिमा पर 7 अगस्त को रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाएगा, लेकिन इस दिन ग्रहण होने की वजह से बहनों को rakhi बांधने के लिए केवल दो घंटे सैंतालीस मिनट का ही समय मिल पाएगा। खंडग्रास चंद्र ग्रहण पूरे देश में लगभग दो घंटे तक दिखाई देगा। ज्योतिष पंचांगों के अकॉर्डिंग बताया गया है कि रक्षाबंधन पर सोमवार को ग्रहण रात्रि दस बज के तैंतीस मिनट से शुरू होगा, जो कि रात्रि में बारह बज के अड़तालीस मिनट पर समाप्त होगा। ग्रहण का सूतक काल दोपहर एक बज के पचपन मिनट पर शुरू हो जाएगा। शास्त्रों के अनुसार सूतक तथा भद्रा काल में rakhi नहीं बांधी जाती है, अतः सूतक लगने के बाद बहनें भाइयों को rakhi नहीं बांध सकेंगी। इससे पहले सुबह ग्यारह बजे तक भद्रा काल रहेगा, अतः बहनें भद्रा काल खत्म होने एवं सूतक शुरू होने के बीच दो घंटे सैंतालीस मिनट में ही rakhi बांध सकेंगी। रक्षाबंधन पर नौ वर्ष बाद होगा ग्रहण। इस बार इस बार रक्षाबंधन पर चंद्र ग्रहण का योग नौ वर्षों बाद बन रहा है। इससे पहले आखिरी बार 16 अगस्त 2008 में भी रक्षाबंधन पर खंडग्रास चंद्र ग्रहण हुआ था। प्राकृतिक प्रकोप की आशंका। ग्रहण के समय मकर राशि स्थित चंद्रमा पर सूर्य एवं नीच राशि में स्थित मंगल और शनि की कुदृष्टि रहेगी, जो कि अराजकता, लूटपाट, अपहरण एवं फसलों के लिए नुकसानदेह होगी। साथ ही अनाज, चावल, तेल इत्यादि में तेजी रहेगी। यवन राष्ट्रों में प्राकृतिक प्रकोप, असामाजिक तत्वों का बोलबाला रहेगा। इसके साथ ही पर्वतीय भाग जैसे कि कश्मीर, भूटान, अरुणाचल प्रदेश में भी प्राकृतिक आपदाएं आ सकती हैं। राजनीतिज्ञों में आपसी मनमुटाव देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।